जय हिंद भाई सभी को। तो भाई देखो, हमारे देश का एक और अग्निवीर शहीद हो गया था, बिहार सिवान का रहने वाला था वो अग्निवीर, उसका नाम था प्रदीप कुमार यादव। उसको लेकर मैंने पहले भी दो तीन वीडियो बना चुका हूँ, आप चैनल पर जाओगे तो आपको पुरानी वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है, चैनल पर ही। लेकिन उसके बाद वो भाई शहीद हुए थे agniveer pradeep kumar yadav. तो उसके बाद एक ब्रिगेडियर साहब हैं और एक विधायक जी हैं, उन्होंने agnipath yojana को लेकर कुछ बातें बोली हैं। तो पूरी पूरी न्यूज़ है जो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जैसा हर वीडियो में बताता हूँ, आज की इस वीडियो में ऐसे ही आपको बिल्कुल समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। उनका कहना यह है कि जो agnipath yojana है ये देश की आर्मी को कमज़ोर करने वाली योजना है। वास्तव में जो ये योजना है ये देश की सुरक्षा वाली योजना नहीं है, बल्कि ये देश की फौज को, देश की आर्मी को कमज़ोर करने वाली योजना है। और भी काफ़ी सारी बातें उन्होंने बोली हैं, तो पूरी पूरी न्यूज़ है मेरे पास, एक एक करके सारी चीज़ें आपको समझाने की कोशिश मैं करूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं भाई, जितने भाई डीमोटिवेट हो रहे हो ना इंडियन आर्मी को लेकर, agnipath yojana जब से आई है, तो भाई डीमोटिवेट मत होना, ठीक है। आप मोटिवेट रहो और अग्निवीर की तैयारी करो, ठीक है। ये agnipath yojana वास्तव में नहीं टिकने वाली है, क्योंकि इस agnipath yojana के बारे में हर बार कुछ ना कुछ नया मुद्दा खड़ा हो जाता है और सरकार कब तक नहीं मानेगी भाई। जब किसी चीज़ के नेगेटिव पॉइंट सामने आते हैं तो बदली भी जाती है। तो ऐसे ही agnipath yojana का भी अंत होगा, आप देख लेना भविष्य में, क्योंकि भाई इसके लगातार कभी कुछ नेगेटिव पॉइंट सामने आते हैं, कभी कुछ नेगेटिव पॉइंट आते हैं, कभी कोई इसके बारे में बोलता है, कभी कोई पूर्व सीएम बोल रहा है, तो कभी कोई विधायक बोल रहा है, ठीक है। तो पूरी पूरी न्यूज़ क्या है वो पूरी चीज़ आप समझिए।
ये देख लो भाई आप यहाँ पर ये पूरी पूरी न्यूज़ है। कुल्लू, केंद्र सरकार देश की सेना को अग्निवीर योजना में कमजोर बना रही है। चार साल में कैसे कोई युवा बेहतर जवान बन सकता है? दो साल का समय तो प्रशिक्षण में ही निकल जाता है। यह बात हिमाचल प्रदेश के पूर्व सैनिक लीग जिला कुल्लू एवं लाहौल स्पीति के चेयरमैन सेवानिवृत्त brigadier ts thakur ने ढालपुर में शनिवार को कही। ये जो बात है कि चार साल में कोई युवा बेहतर जवान नहीं बन सकता और दो साल तो जो है उसके प्रशिक्षण में ही निकल जाते हैं, तो ये बात जो एक ब्रिगेडियर साहब हैं उनके द्वारा कही गई है। जब प्रदीप कुमार शहीद हुए थे उनके बाद ये सारी बातें उन्होंने बोली थी। हालांकि पूर्व सैनिक जिला प्रशासन से खफा दिए। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रशासन को जिला स्तर पर विजय दिवस मनाना चाहिए। देश की रक्षा में सेना के जवानों ने अपने प्राण न्यौछावर किए। ऐसे में जिला प्रशासन को चाहिए कि वे पूर्व सैनिकों और शहीद जवानों के परिजनों को विशेष दिवस पर सम्मानित करें, उनका मनोबल बढ़ाएं। टीएस ठाकुर ने कहा कि जिला प्रशासन अपने स्तर पर विजय दिवस मनाए और सैनिकों का सम्मान करे। उन्होंने केंद्र सरकार से अग्निवीर योजना को निरस्त कर पूर्व की भांति सेना में जवानों की भर्ती करने की मांग की है।
मतलब उन्होंने कहा है कि जो agniveer yojana है इसको भाई आप हटाओ और जो पूर्व में जो मतलब पहले जो सेना की भर्ती होती थी उसी प्रकार से जो है सेना में भर्ती होनी चाहिए युवाओं और जो सेना का विशेष दिवस है उसको जिला स्तर पर मनाना चाहिए और वहाँ पर जो शहीदों के परिजन हैं उनको बुलाकर वहाँ पर सम्मानित किया जाए ताकि उनका जो है मनोबल बढ़े। और यहाँ पर जो ये बात है ये वहाँ के एक विधायक हैं उनके द्वारा कही गई है, उनका नाम है अमरजीत कुशवाहा। सैन्य सलामी देने के बाद प्रदीप का अंतिम संस्कार दरौली सरयू घाट के किनारे किया गया। प्रदीप का एक झलक पाने को लेकर जीरादेई से लेकर दोन तक 30 किलोमीटर तक की सड़क के दोनों किनारे भारी तादाद में लोगों की भीड़ उमड़ी थी। इधर जीरादेई के विधायक नेता अमरजीत कुशवाहा ने एक बार फिर से केंद्र सरकार के ऊपर निशाना साधा। अमरजीत कुशवाहा ने कहा कि जब agniveer yojana आई थी तब भी हमने इसका विरोध किया और आज भी कर रहा हूं। पहले जो सैनिक भर्ती होते थे उन्हें ट्रेनिंग दी जाती थी, तब उन्हें बॉर्डर पर भेजा जाता था, लेकिन अग्निवीर सैनिकों को सरकार ट्रेनिंग भी ढंग से नहीं दे रही है। बॉर्डर पर सैनिकों को भेज दिया जाता है। अमरजीत कुशवाहा ने आगे कहा कि प्रदीप के साहस पर हमें गर्व है। उनका कहना यह था कि जो सरकार है अग्निवीर सैनिकों को अच्छे से ट्रेनिंग नहीं दे रही है और ऊपर से उनको जो बॉर्डर इलाके में भेज दिया जाता है और वो कम प्रशिक्षित होते हैं तो उनके साथ ये हादसे हो रहे हैं।
तो भाई ये थी वो पूरी पूरी न्यूज़ और उम्मीद करता हूँ यार सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होंगी, क्योंकि मैंने काफ़ी अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है। और ऐसे ही हर वीडियो में आपको बताता हूँ, चाहे कोई भी न्यूज़ हो, कोई भी इंफॉर्मेशन हो, तो आप चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में, तो वीडियो के लिए एक लाइक ज़रूर बनता है। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।